नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Holi में शराबियों पर पुलिस रखेगी पैनी नजर। CM Nitish ने प्रदेशवासियों को दी Holi और Shab-e-Barat की बधाई। BPSC अड़सठवीं की प्रारंभिक परीक्षा की OMR sheet जारी। बिहार के 11 IAS अधिकारियों को मिला promotion. AB de Villiers ने इस खिलाड़ी को बताया टी ट्वेंटी क्रिकेट का बेस्ट प्लेयर। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Holi में शराबियों पर पुलिस रखेगी पैनी नजर। Holi के अवसर पर बिहार में शराबियों और शराब तस्करों पर नियंत्रण रखने के लिए मद्य निषेध उत्पाद एवं निबंधन विभाग के द्वारा आज शाम सात बजे से कल यानी कि बुधवार को रात तक पैनी नजर रखी जाएगी। बता दें कि इस बात की जानकारी उत्पाद आयुक्त बी कार्तिकेय धनजी के द्वारा दी गई है। उन्होंने बताया कि इस दौरान दियारा इलाके में विशेष चौकसी बरती जाएगी। इसके साथ ही ड्रोन के साथ श्वास दशा की मदद से भी छापेमारी की जाएगी। उनके द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार 9 मार्च को शराबबंदी को लागू करने की व्यवस्था को जायजा लेने के लिए छत्तीसगढ़ की 20 सदस्यीय टीम पहुंच रही है, जो कि 11 मार्च तक पूरी व्यवस्था की जानकारी लेगी, जिसमें वरीय अधिकारी और कई विधायक भी शामिल होंगे। बिहार विधान परिषद की पांच सीटों के लिए नामांकन आरंभ। बीते दिन यानी कि सोमवार से बिहार विधान परिषद की पांच सीटों के लिए नामांकन की प्रक्रिया आरंभ हो चुकी है, जो कि 13 मार्च तक चलने वाली है। वहीं नामांकन पत्रों की जांच करने की तारीख 14 मार्च निर्धारित की गई है। इसके अलावा जो प्रत्याशी अपना नाम वापस लेना चाहते हैं वह 16 मार्च तक अपना नाम वापस ले सकते हैं। बता दें कि इसके लिए मतदान की प्रक्रिया 31 मार्च को की जाएगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि बिहार विधान परिषद की जिन पांच सीटों पर चुनाव होने वाला है उनमें सारण शिक्षक, सारण स्नातक, कोसी शिक्षक, गया शिक्षक और स्नातक निर्वाचन सीट शामिल है। मालूम हो कि इन पांच सीटों का चुनाव क्षेत्र राज्य के 26 जिलों में फैला हुआ है। इन पांच सीटों में से चार सीटें ऐसी हैं जिनके विधान पार्षदों का कार्यकाल 8 मई 2023 को पूरा हो जाएगा। वहीं सारण शिक्षक निर्वाचन सीट विधान पार्षद केदारनाथ पांडे के निधन के बाद खाली पड़ी है। आज इस मुहूर्त पर है Holika dahan. देश में Holi 8 मार्च यानी कि कल मनाई जा रही है, लेकिन इस बार Holika dahan को लेकर लोगों के बीच काफी कंफ्यूजन बना रहा है। बता दें कुछ लोगों के द्वारा बीते दिन यानी कि 6 मार्च को Holika dahan मनाया गया, तो वहीं कुछ लोगों के द्वारा आज यानी कि 7 मार्च को Holika dahan मनाया जाएगा। अगर इसके शुभ मुहूर्त की बात करें तो आज यानी कि 7 मार्च को Holika dahan के शुभ मुहूर्त की शुरुआत शाम छह चौबीस से हो रही है, जो कि आठ इक्यावन तक रहेगी। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि होलिका का दहन पूर्णिमा को किया जाता है। यही वजह है कि देश के कई स्थानों पर 6 मार्च को भी Holika dahan किया गया। CM Nitish ने प्रदेशवासियों को दी Holi और Shab-e-Barat की बधाई। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा प्रदेशवासियों को Holi और Shab-e-Barat की बधाई एवं शुभकामनाएं दी गई। उन्होंने कहा कि Holi सामाजिक समरसता का प्रतीक है। Holi का यह त्योहार प्रदेशवासियों के जीवन में रंग लेकर आए। यह पवित्र त्योहार बुराई पर अच्छाई की जीत का प्रतीक है। उन्होंने कहा कि इस पर्व की सबसे खास विशेषता यह है कि लोग बिना किसी भेदभाव के एक दूसरे के प्रति प्रेम सद्भाव का व्यवहार रखते हैं और मिलजुल कर खुशियां बांटते हैं। इसके साथ ही उन्होंने लोगों से अपील की कि वह Holi का त्यौहार पारस्परिक प्रेम, आपसी भाईचारे एवं सामाजिक सद्भाव के साथ मनाए। वहीं शब-ए-बारात की बधाई लोगों को देते हुए कहा कि यह एक पवित्र त्यौहार है। इस अवसर पर लोग पूरी रात जागकर खुदा की इबादत करते हैं और अपने पूर्वजों को याद करते हैं। शब-ए-बारात की रात मांगी गई सारी दुआएं खुदा कबूल करते हैं। इसलिए इस मुबारक रात पर हम सभी खुदा से दुआ करें कि हम सब के बीच प्रेम सद्भाव बढ़े और हम सभी के सम्मिलित प्रयास से बिहार निरंतर प्रगति की ऊंचाई पर बढ़ता रहे। बिहार के 11 IAS अधिकारियों को मिला प्रमोशन। सामान्य प्रशासन विभाग के द्वारा अधिसूचना जारी कर यह जानकारी दी गई है कि 2019 बैच के भारतीय प्रशासनिक सेवा के 11 अधिकारियों को संयुक्त सचिव स्तर पर प्रमोशन दिया गया है। बता दें कि जिन 11 IAS अधिकारियों को प्रोन्नति दी गई है उनमें भागलपुर के उप विकास आयुक्त कुमार अनुराग, वैशाली के मनहार अनुमंडल पदाधिकारी सुमित कुमार, कटिहार के उप विकास आयुक्त सौरभ कुमार यादव, बांका के अनुमंडल पदाधिकारी सुश्री प्रीति, मुजफ्फरपुर के नगर आयुक्त नवीन कुमार, मुंगेर के अनुमंडल पदाधिकारी यतेंद्र कुमार पाल, आरा भोजपुर के उप विकास आयुक्त विक्रम वीरकर, प्रतीक्षार्थ प्रियंका रानी, नवादा के उप विकास आयुक्त दीपक कुमार मिश्रा और दरभंगा सदर के अनुमंडल पदाधिकारी स्पर्श गुप्ता के नाम शामिल हैं। ड्यूटी से गायब कर्मचारी पर DM ने की कार्रवाई। इन दिनों स्वास्थ्य विभाग में हड़कंप मचा हुआ है। दरअसल तात्कालिक DM नवल किशोर चौधरी के द्वारा गोपालगंज जिले के स्वास्थ्य विभाग के एक कर्मचारी के ऊपर कार्रवाई की गई है। बता दें कि वही कर्मचारी है जो कई सालों से बंगाल में रहकर बिना ड्यूटी किए सरकारी तनख्वाह उठा रहा था। इस बात की खबर जब DM नवल किशोर चौधरी को मिली तो उन्होंने सिविल सर्जन को उस कर्मचारी के ऊपर प्राथमिकी दर्ज कराने का आदेश दिया। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस कर्मचारी का पोस्टिंग 2010 में परिचारी के पद पर हुआ था, लेकिन पिछले 11 सालों से यह कर्मचारी प्रभारी डॉक्टर, प्रधान सहायक और अन्य अधिकारियों से साठ गांठ कर हमेशा अनुपस्थित रहता था। बता दें कि इस कर्मचारी की पहचान मनीष जूलियस के रूप में की गई है। फिलहाल मनीष जूलियस को निलंबित कर दिया गया है और साथ ही उनकी मददगार ANM ज्ञान माला कुमारी को भी निलंबित किया गया है। ambulance के ताबूत से मिली लाखों की शराब। शराब तस्कर बिहार में शराब तस्करी का नया नया तरीका खोज रहे हैं। ऐसे में ताजा मामला बिहार के नालंदा का है, जहां पुलिस के द्वारा शव वाहन के ताबूत से एक सौ उनचालीस दशमलव पाँच लीटर शराब जब्त किया गया है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा तीन धंधेबाजों की भी गिरफ्तारी की गई है। बता दें कि मिली जानकारी के अनुसार राजगीर अनुमंडल डीएसपी प्रदीप कुमार को मिले गुप्त सूचना के आधार पर चमरडीहा मोड़ के समीप वाहन चेकिंग के दौरान यह सफलता पाई गई है। तस्कर Holi के मौके पर शराब की एक खेप को खपाने के लिए झारखंड के रास्ते नालंदा के राजगीर होते हुए मुजफ्फरपुर ले जा रहे थे। फिलहाल गिरफ्तार किए गए तीन धंधेबाज से पुलिस पूछताछ कर रही है।
BPSC अड़सठवीं प्रारंभिक परीक्षा का OMR sheet जारी। बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा BPSC अड़सठवीं की प्रारंभिक परीक्षा की OMR sheet को जारी कर दिया गया है। अभ्यर्थी इस OMR sheet को BPSC की आधिकारिक वेबसाइट bpsc.bih.nic.in पर जाकर डाउनलोड कर सकते हैं। बता, बता दें कि OMR sheet डाउनलोड करने का लिंक वेबसाइट पर केवल 12 मार्च 2023 तक उपलब्ध रहेगा। अभ्यर्थियों के पास लिंक डाउनलोड करने का समय केवल 12 मार्च 2023 तक है। वहीं अगर BPSC अड़सठवीं प्रारंभिक परीक्षा के परिणाम की घोषणा की तारीख की बात करें तो BPSC परीक्षा कैलेंडर के अनुसार परिणाम की घोषणा 27 मार्च 2023 को की जा सकती है। हालांकि इससे पहले 18 फरवरी 2023 को BPSC प्रारंभिक परीक्षा की आंसर की जारी की गई थी। मिशा भारती के घर पहुंची सीबीआई की टीम। रेलवे में नौकरी के बदले जमीन लेने के मामले को लेकर बीते दिन जहां सीबीआई की टीम पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के आवास पहुंची, तो वहीं आज सीबीआई की टीम लालू यादव की बेटी मिशा भारती के घर पहुंची है। बता दें कि बीते दिन लगभग सीबीआई की करीब 12 सदस्यीय टीम एक साथ तीन चार गाड़ियों से पटना में स्थित राबड़ी आवास पहुंची, जिसके बाद सुबह करीब 10 बजे से दोपहर 2 बजे तक सीबीआई की टीम के द्वारा राबड़ी आवास में छापेमारी की गई और राबड़ी देवी से पूछताछ की गई। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि इस मामले को लेकर लालू प्रसाद, उनकी पत्नी राबड़ी देवी समेत कुल 16 लोगों पर आरोप पत्र दाखिल किया गया है। शिक्षक नियुक्ति को लेकर BJP ने तंज कसते हुए तेजस्वी की बातों को सही करारा। बिहार में तीन लाख शिक्षकों की हो रही नियुक्ति में देरी को लेकर भाजपा प्रवक्ता निखिल आनंद के द्वारा तंज कसते हुए बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव की कई बातों को सही करार दिया गया है। उन्होंने शिक्षकों की नियुक्ति में हो रही देरी पर लिखा है कि तब नेता विपक्षी तेजस्वी की कही बात सही थी कि बिहार सीएम को बिहार की शिक्षा एवं शिक्षकों के भविष्य को लेकर न शर्म है, न दर्द है और न ही संवेदना है, वह लापरवाह है। उन्होंने कहा कि अब इसी सवाल का जवाब CM Nitish Kumar, deputy CM Tejashwi Yadav और शिक्षा मंत्री प्रोफेसर चंद्रशेखर को देना चाहिए। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि जब बिहार में एनडीए सरकार थी उस दौरान तेजस्वी यादव ने ट्वीट कर लिखा था कि न शर्म, न दर्द, न संवेदना, न वादा खिलाफी का डर, न जिम्मेदारी का एहसास और न वर्तमान और भविष्य की चिंता। बिहार में शिक्षकों के तीन लाख से अधिक पद रिक्त होने एवं भारी बेरोजगारी के बावजूद शिक्षक बहाल करने में नीतीश सरकार का ऐसा लचर व ढूंढो रवैया क्यों है। Sanjay Jha ने उठाया कोसी विकास प्राधिकरण के गठन का मुद्दा। पटना जल संसाधन मंत्री संजय कुमार झा के द्वारा कोसी विकास प्राधिकरण के गठन का मुद्दा उठाया गया है। बता दें कि उन्होंने केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत को पत्र लिखकर मांग की है कि वह जल्द से जल्द कोसी विकास प्राधिकरण गठित करने की पटना हाईकोर्ट के फैसले पर अमल करे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि पटना हाईकोर्ट के द्वारा पिछले महीने के एक ऐतिहासिक फैसले में राज्य सरकार को यह निर्देश दिया गया था कि बिहार को कोसी नदी की बाढ़ से हर साल हो रहे भारी नुकसान का समयबद्ध समाधान तलाशने के लिए कोसी विकास प्राधिकरण का गठन किया जाए और संबंधित अधिकारी इस पर उचित समय में विचार कर निर्णय ले और कार्यवाही सुनिश्चित करे। इसी को लेकर एक बार फिर से इस मुद्दे को उठाते हुए Sanjay Jha के द्वारा केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत के सामने अपनी मांग रखी गई है।
विरासत बचाओ यात्रा में Upendra kushwaha ने CM Nitish पर साधा निशाना। बीते दिन राष्ट्रीय लोक जनता दल के अध्यक्ष Upendra kushwaha अपनी विरासत बचाओ नमन यात्रा के दौरान बिहार के छपरा पहुंचे, जहां उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर निशाना साधते हुए कहा कि वह किसी भी कीमत में बिहार को जंगल राज की तरफ वापस नहीं जाने देंगे। उन्होंने लोगों से अपील करते हुए कहा कि अगर आप सभी का सहयोग हमें मिलता है तो हम बिहार में फिर से जंगल राज वापस नहीं आने देंगे। अगर आप सभी चाहते हैं कि बिहार में एक बार फिर से जंगल राज की वापसी ना हो तो आप सभी हमें समर्थन दें, क्योंकि इस बार बिहार की जनता चाचा भतीजे के शासन से ऊब चुकी है। उन्होंने कहा कि राजनीतिक व्यक्तिगत सुख सुविधाओं के लिए नहीं होती, बल्कि जनता के सुख सुविधाओं के लिए होती है। ऐसी राजनीति मेरे लिए संभव नहीं है और यही वजह है कि मैंने ऐसी राजनीति को क्षण भर में लात मारकर दूर कर दिया और फिर से संघर्ष का रास्ता अपना लिया। बता दें कि इस दौरान Upendra kushwaha का छपरा में कार्यकर्ताओं के द्वारा चांदी का मुकुट पहनाकर स्वागत किया गया। सीबीआई छापेमारी पर आमने सामने तेजस्वी यादव और विजय सिन्हा। सीबीआई पूछताछ पर आमने सामने तेजस्वी यादव और विजय सिन्हा। बीते दिन नौकरी के बदले जमीन मामले में सीबीआई के द्वारा पूर्व मुख्यमंत्री राबड़ी देवी के आवास पर पूछताछ की गई। वहीं अब यह पूछताछ राजनीतिक गलियारों में बहस का एक मुद्दा बन गया है। बता दें कि सीबीआई की कार्रवाई को लेकर बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव और नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा आमने सामने हो गए हैं। एक तरफ जहां तेजस्वी यादव का कहना है कि इस तरह की कार्रवाई इसलिए हो रही है क्योंकि भाजपा घबराई हुई है। उन्होंने कहा कि जिस दिन महागठबंधन सरकार बनी थी उसी दिन मैंने कह दिया था कि इस तरह की कार्रवाई चलती रहेगी। दो हज़ार चौबीस का जो इंटरनल सर्वे हुआ है, जाहिर सी बात है उससे BJP की चिंता बढ़ेगी। वहीं इसका पलटवार करते हुए नेता प्रतिपक्ष विजय कुमार सिन्हा के द्वारा कहा गया है कि संवैधानिक संस्था का सभी को सम्मान करना चाहिए। हमें पता चला कि सीबीआई को उन्होंने खुद बुलाया था और वह भी सदन के दौरान। उन्होंने कहा कि राजद के नेता सस्ती लोकप्रियता हासिल करने के लिए यह सब कदम उठा रहे हैं, लेकिन पीएम ने साफ कर दिया है कि भ्रष्टाचारी बचेंगे नहीं, इसलिए राजद नेता बिहार की जनता को भटकाने की कोशिश न करे। एबी डिविलियर्स ने इस खिलाड़ी को बताया टी ट्वेंटी क्रिकेट का बेस्ट प्लेयर। साउथ अफ्रीका के पूर्व कप्तान और मिस्टर 360 के नाम से जाने और पहचानने वाले खिलाड़ी एबी डिविलियर्स ने हाल ही में टी ट्वेंटी क्रिकेट में अपने पसंदीदा और टाइम ग्रेटेस्ट खिलाड़ी चुना है। बता दें कि एबी डिविलियर्स ने जिस खिलाड़ी का चयन किया है वह राशिद खान है। उन्होंने कहा कि मेरा all time greatest T twenty खिलाड़ी कोई और नहीं बल्कि राशिद खान है। वह बल्ले और गेंद से अच्छा प्रदर्शन करते हैं। उन्होंने कहा कि दोनों विभागों में मैच विजेता वह मैदान में एनर्जी के साथ उतरते हैं और निडर है। वह हमेशा जीतना चाहते हैं, बहुत प्रतिस्पर्धी है और वह सर्वश्रेष्ठ टी ट्वेंटी खिलाड़ियों में से एक नहीं बल्कि सबसे अच्छे हैं। जानिए आज बिहार में क्या है पेट्रोल डीजल के रेट। बिहार में आज यानी मंगलवार को पेट्रोल डीजल के रेट जारी किए गए। इसके बाद राजधानी पटना में आज पेट्रोल एक सौ सात दशमलव दो दो रुपए और डीजल चौरानवे दशमलव शून्य दो रुपए प्रति लीटर में मिल रहा है। मुजफ्फरपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ सात दशमलव नौ एक रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव छह चार रुपए प्रति लीटर मिल रहा है। वहीं पूर्णिया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव सात दो रुपए और डीजल पंचानवे दशमलव चार शून्य रुपए प्रति लीटर है। भागलपुर में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव दो छह रुपए और डीजल की कीमत चौरानवे दशमलव नौ सात रुपए प्रति लीटर निर्धारित की गई है। इसके साथ ही गया में पेट्रोल की कीमत एक सौ आठ दशमलव तीन एक रुपए और डीजल की कीमत पंचानवे दशमलव शून्य चार रुपये प्रति लीटर है। बता बता दें कि बिहार में पेट्रोल का रेट सबसे ज्यादा किशनगंज में है, जहां पेट्रोल एक सौ नौ दशमलव चार शून्य रुपये प्रति लीटर और डीजल छियानवे दशमलव शून्य चार रुपये प्रति लीटर की दर से मिल रहा है। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे गए सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है उमेश ऋषिदेव, रंजीत मिश्रा, नुन्नू गोलू कुमार, मोहम्मद नौशद राजा, सदुल्लाह पलवी, कौशलेंद्र कुमार सिन्हा, शंकर मुखिया, मोहम्मद साजिर हुसैन, कपिल कुमार, रविशंकर, मंगिता भारती, संजीत कुमार सुमन, कमलेश शर्मा, अनवर करीम खान, मुटुट रंगीला। अब बढ़ते हैं आज के सवाल की ओर। आज का सवाल है, आपके अनुसार ड्यूटी से गायब रहने वाले कर्मचारियों के खिलाफ सरकार को क्या कदम उठाने चाहिए? आप अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। बिहार के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।